सर नेटवर्क इशू है सर बहुत ज्यादा, क्या ही करें सर।
क्या करना है? जावा my SQL है, क्या करना है आपको?
आपकी आवाज बहुत कट रही है,
वही तो
मेरी आवाज कट रही है
बहुत कट रही है सर।
फी मैनेजमेंट सिस्टम पर सर बनाएंगे हम जावा और MySQL sir, fee management system से बनेगा सर।
तो ये तो आपने लाइब्रेरी मैनेजमेंट सिस्टम लिखा था, लिखवाया था, अब फी मैनेजमेंट सिस्टम हो गया,
यस सर,
तो इसको फी कर दें,
यस सर, लेकिन प्लेटफॉर्म सर सही है।
प्लेटफॉर्म तो वही रहेगा ना। चलिए, तो फी मैनेजमेंट सिस्टम हो गया आपका। एक मिनट रुकिए, पहले नेटवर्क का कोई व्यवस्था करें। नेटवर्क तो केबल से लगाए हुए हैं। मैं एक मिनट के लिए डिस्कनेक्ट कर रहा हूं, अगर डिस्कनेक्ट होंगे तो फिर से कनेक्ट हो जाऊंगा मैं। अभी आवाज आ रही है क्लियर?
यस सर, अभी तो आ रहा है।
Yes sir.
अभी ठीक है, ओके। हाँ जी, तो फी मैनेजमेंट सिस्टम आपका कर दिया अमित कुमार ठाकुर, और जावा और my SQL कर दिए। Any doubt?
Yes sir, no sir, no sir, ठीक है।
No sir, ठीक, चलिए, नो प्रॉब्लम। बंद करूं मैं इसको?
Yes sir.
Sir मेरे में बैकएंड ओरेकल दिया ना sir, dream team sir.
तो आप दिए होंगे वो होगा।
नहीं सर,
कहाँ है ड्रीम ट्री?
अभी ये थोड़ा देर पहले चेंज करने के लिए बोले।
बैकएंड आपका ओरेकल नहीं है, एसक्यूएल सर्वर है। क्या करना है? बैकएंड से उतना मतलब नहीं रखता है, फ्रंट एंड मेन है,
Okay sir,
ठीक है, इसलिए बैकएंड में चेंज जरूरी नहीं है, अगर है तो बाद में भी कर सकते हैं, उसके लिए कोई हाई तौबा नहीं है ज्यादा।
okay sir, thank you.
Sir मेरा टॉपिक चेंज कर दीजिएगा थोड़ा।
Brute force topic क्या?
Elite coder sir.
Elite coder क्या है? स्टूडेंट एजुकेशन मैनेजमेंट है।
यस, एग्रीकल्चर पे।
क्या है एग्रीकल्चर बोलिए?
Yes, agriculture system.
Agri
Agriculture.
System
Yes sir.
क्या एग्रीकल्चर में मतलब फार्मर से रिलेटेड कुछ काम करेंगे?
Yes sir, farmer जो भी ग्रो करेगा वो अ, किस तरह से अपना प्रोडक्ट सेल कर सकता है।
एग्रीकल्चर का स्पेलिंग सही है ना? A G R I C U L, ठीक।
सही है सर।
Yes sir.
yes sir, सही है sir.
अच्छा, ये पी एच पी और my S Q L ही रहेगा ना आपका?
Yes sir, yes.
ठीक है, चलिए ओके, ठीक। और किसी का बदलाव नहीं है?
हेलो। हेलो।
चलिए इसको बंद किया, सेव किया और बंद किया। आ, थोड़ा सा let's my S Q L में आप लोगों ने काम किया है,
Yes sir.
Yes sir.
Yes sir.
कैसे आप लोगों ने काम किया है my S Q L कैसे इंस्टॉल करते हैं और कैसे काम करते हैं, कौन बताएगा?
P H P में
Sir XAMPP server के थ्रू हम लोग इंस्टॉल करके उसमें MySQL on करते हैं और सर एक और अपाचे सर्वर्स रहते हैं सर, उसको ऑन करते हैं सर, उसके अकॉर्डिंग हम लोग वर्क करते हैं सर.
अपाची सर्वर मतलब वेब वेब में काम करते हैं।
Yes sir, web.
Sir वो PHP PHP के कनेक्शन के लिए वहां पे यूज कर रहे थे, डायरेक्टली MySQL को इंस्टॉल नहीं किए हैं, वो अपाचे जैम्प सर्वर में ही इनबिल्ट मिलता है सर, तो वहां पे यूज किए हैं उसका।
हाँ हाँ, तो जो इनबिल्ट मिलता है उसमें सारी फैसिलिटी थोड़ी आपकी रहेगी, सारी फैसिलिटी देगा एसक्यूएल? क्या सर्वर बना के रखेगा आपको वहां पे, और क्या सर्वर की सारी फैसिलिटी देगी? मिलेगी?
नहीं सर, सारी नहीं देती है।
सारी नहीं देती है। तो मान लीजिएगा आपको सिस्टम में my SQL download करना है, वैसे आप चाहें तो उससे भी कर सकते हैं, ठीक है, पर मैं जो बता रहा हूँ वो my SQL से रिलेटेड है, ठीक है। तो my SQL पहले तो डाउनलोड करना होगा। My SQL में दो चीज होता है, एक होता है सर्वर और दूसरा होता है वर्क बेंच।
Yes sir.
कम से कम ये दो चीज इंस्टॉलेशन होना ही होना चाहिए, ठीक है।
Yes sir.
My SQL के इंटरफेस के रूप में, डेटाबेस इंटरफेस के रूप में my SQL workbench का इस्तेमाल किया जाता है। किसका इस्तेमाल किया जाता है?
MySQL workbench.
Workbench, ठीक है। यानी इस वर्कबेंच के जरिए, ठीक है, आप डेटाबेस पे किसी भी तरह का काम कर सकते हैं, डेटाबेस क्रिएट कर सकते हैं, टेबल बना सकते हैं उसके अंदर, ठीक है। जो भी काम होगा वो सब वर्कबेंच के अंतर्गत ही होगा।
लेकिन जब इंस्टॉलेशन, हाँ
पाइथन के थ्रू सर। सर हम एक बार किए हैं, पाइथन से कनेक्ट किए थे MySQL को सर।
अच्छा किए थे तो ठीक है, अच्छी बात है। आ, मैं जो बोल रहा हूँ उसको सुनिए और उसमें अगर आपको कुछ बोलना है तो बोलिए, ठीक है। तो आ, इसमें कम से कम दो इंस्टॉलेशन हमारे पास होना चाहिए। एक है my S Q L server, my S Q L server और दूसरा है my S Q L workbench. कहीं कहीं पे ये कंबाइंड भी आते हैं सॉफ्टवेयर में, और कहीं कहीं पे अगर इसके ओरिजिनल साइट से आप जाके कीजिएगा तो सब अलग अलग है, ठीक है। हो सकता है कंबाइंड भी हो वहां पे, ठीक है। तो नो मैटर, इसको बेहतर विकल्प होगा कि हम इसको कंबाइंड वाला ही करें। क्या करें? कंबाइंड वाला ही करें, ठीक है। तो वो आप कर लीजिएगा कि वो बताना पड़ेगा। आवाज आ रही है?
सर वॉइस भी
अरे
रुक रहा है,
बीच में ब्रेक ब्रेक
मैं क्या
रुक रहा है सर, आवाज
हो रहा है sir.
करूं भाई, मैं क्या करूं यार, बस ये तो आवाज ही, रुको हॉटस्पॉट से जुड़ते हैं।
ही नहीं आ रहा।
अभी आवाज आ रही है ना?
यस सर, अभी आ रहा है।
ठीक है। तो माई एसक्यूएल आप इंस्टॉल कर लेंगे, इतना तो हम आप पे होप रखें कि कर लेंगे। ये वर्क बेंच भी आप Install कर लेंगे, हो जाएगा।
Yes sir.
Yes sir.
Yes sir.
Okay. तो जैसे मेरे सिस्टम में ऑलरेडी my SQL और वर्क बेंच इंस्टॉल्ड है, ठीक है, ठीक है।
Yes sir.
यहाँ पे वर्क बेंच है। मैंने ये दोनों, आप कंबाइंडली कीजिएगा, मैंने ये दोनों अलग अलग कर लिया है, ठीक है। तो my SQL server मैंने अलग से किया, एक बार किया था और अगली बार मैं दूसरा डाउनलोड मैंने किया था my S Q L workbench, ठीक है। तो जो अलग से किया था इसलिए इसमें सी ई ऑप्शन लगा हुआ है। हो सकता है आप जब करेंगे तो my S Q L option जो आपका आएगा उसमें सी ई ऑप्शन नहीं होगा। ये हम अलग से कर लिए थे, जो लेटेस्ट वर्जन होगा या बीटा वर्जन होगा, जो भी होगा, ठीक है। तो अगर आपको एस क्यू एल पे काम करना है तो आपको यही ओपन करना होगा, ठीक है। एक बार इन्वायरमेंट के बारे में थोड़ा सा एक ब्रीफ दे देते हैं। वैसे मेरे को पता है कि सब लोग किए होंगे, ठीक है। हो सकता है कि जो मैं तरीका बताऊं ये आप जैम्प वगैरह से भी जोड़ के कर लें, ठीक है, that may also be valid. तो आप वैसे भी करके काम निकाल सकते हैं, काम निकलना चाहिए।
सर बट उसका इस्तेमाल तब होगा ना सर जब हमारे पास सर्वर साइडेड स्क्रिप्टिंग लैंग्वेज होगा।
हाँ हाँ बिल्कुल बिल्कुल,
जे एस पी यूज करेंगे तब कर सकते हैं भले सर।
हाँ, क्योंकि मेनली उसका इम्पोर्टेंस तो आपका तभी जाएगा और तभी बनता भी है, ठीक। ये आपका my S Q L workbench का एनवायरनमेंट है। I think आप लोग खोलते होंगे भी तो लमसम यही आता होगा, कोई बोल नहीं रहा है कुछ।
सर नहीं काम किए इस पे।
Yes sir, yes sir.
नहीं किए,
अच्छा, नहीं किए हैं तो कर लीजिएगा इंस्टॉल, और वर्कबेंच खोलिएगा तो ये आएगा। और लेफ्ट हैंड साइड में जो आपने सर्वर इंस्टॉल किया होगा वहां पे जो आपने रूट लॉगिन जो आपका होगा उसका जो पासवर्ड आपने दिया होगा और वो जिस पोर्ट पे काम कर रहा होगा उसका एक ब्रीफ यहाँ इंफॉर्मेशन दे रहा है दे रहा है
Yes sir.
Yes sir.
कि भैया आपका जो पोर्ट है वो थ्री थ्री जीरो सिक्स है। ये याद रखना होगा क्योंकि जब आप कोडिंग करेंगे तो कोडिंग करते वक्त इसी पोर्ट नंबर को आपको देना,
मैंडेटरी है।
ठीक है। अब अगर यहाँ किसी का दूसरा पोर्ट नंबर आ रहा है तो वो अपने उसी पोर्ट नंबर का इस्तेमाल करेगा। क्लियर हो गया?
Yes sir.
Yes sir.
Yes sir.
ठीक है। हो सकता है कि ये पोर्ट किसी और के द्वारा अलॉट हो गया होगा, ठीक है। हालांकि ये यूनिक पोर्ट है, ठीक है, हमको नहीं लगता है कि अलॉट होगा, ओके। लेकिन अगर मान लिया कि हो गया होगा तो कोई और पोर्ट कॉन्फ़िगर किया होगा। तो यहाँ पे जो पोर्ट नंबर है उसको आपको मेनली यहाँ पे ध्यान देना है कि थ्री थ्री जीरो सिक्स आ रहा है कि नहीं आ रहा है। अगर आ रहा है तो वेल गुड, नहीं आ रहा है तो जो आ रहा है उसको हम लोग उस पर काम करेंगे। अब अगर हमको इस वर्क बेंच से कुछ भी काम करना है तो पहले तो डेटाबेस में इंटर करना होगा। कहाँ Inter करना होगा?
Yes sir. डेटाबेस.
और डेटाबेस में इंटर करने के लिए पहले रूट में जाना होगा।
Yes sir.
जाना होगा। तो उसके लिए आपको क्या करना होगा, यहाँ सिंपल क्लिक करना होगा। और जैसे क्लिक करेंगे क्या पूछ रहा है,
पासवर्ड।
पासवर्ड। ये पासवर्ड उस समय पूछ लेता है जब आप इंस्टॉलेशन करते हैं सर्वर का, ठीक है। तो उसको याद रखना होगा और वही यहाँ पे डालना होगा, ठीक है। ठीक, ये आपका एक्चुअल आपका लुक है, ठीक है। यानी आप एंटर कर गए। अब यहाँ आप डेटाबेस क्रिएट कर सकते हैं, डेटाबेस में टेबल बना सकते हैं, ये सारे काम आप कर सकते हैं। क्लियर?
अभी नहीं खाएंगे।
ओके। अब यहाँ थोड़ा ध्यान दीजिए, MySQL में जितने भी डेटाबेसेस हम बनाते हैं, क्योंकि MySQL खुद एक अपने आप में एक डेटाबेस मानता है। क्या मानता है?
Database.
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 तो कहता है कि आप मेरे अंदर जितने भी डेटाबेसेस क्रिएट करेंगे, they are basically known as a schemas. क्या माने जाएंगे उनको?
Schema sir.
Schema, ठीक है। तो कितने डेटाबेसेस हैं नहीं है जानने के लिए आपको क्या क्लिक करना होगा?
स्कीमास पे।
तो ये बता रहा है कि सिस नाम का एक डिफॉल्ट है जो पहले से बाय डिफॉल्ट आता है, बाकी सोनी और रवि नाम का दो स्कीमास यानी दो डेटाबेसेस यहाँ पे क्रिएट किए गए क्रिएट किए गए। Point clear?
Yes sir.
Yes.
Yes sir.
ठीक है। अब जाहिर बात है कि हम मल्टीपल प्रोजेक्ट में MySQL का इस्तेमाल करेंगे तो हमको मल्टीपल डेटाबेसेस बनाने पड़ेंगे, ठीक है, मतलब मल्टीपल स्कीमास बनाने होंगे। क्लियर?
Yes sir.
ठीक है। तो मान के चलते हैं कि हमको एक डेटाबेस बनाना है। क्या करना है?
सर तो एक ही डेटाबेस के अंदर मल्टीपल टेबल्स तो क्रिएट कर सकते हैं ना?
हाँ हाँ, जितना मर्जी उतना,
तो जो उसी में टेबल बना लेंगे तो भी तो हो जाएगा ना सर?
ठीक है। हाँ
सर जो आपका बनाया हुआ अभी डेटाबेस है उसमें भी तो टेबल बना सकते हैं ना सर?
बिल्कुल बना सकते हैं। तो दस कंपनी का काम कीजिएगा, कहिएगा कि दसों का एक ही डेटाबेस है, सबका टेबल एक ही में डाल दिए,
Yes sir.
ऐसा कीजिएगा।
No sir.
और मान लीजिए कि आप इसको डोमेनिंग होस्टिंग कराइएगा, तो एक ही डेटाबेस में दसों का लोड डालिएगा,
No sir, no sir.
No sir. Sir तो इसमें सर्वर का फैसिलिटी रहेगा सर?
जैसे कि डोमेनिंग अलग होगी, होस्टिंग अलग होगी, ठीक है। तो आपके पास डेटाबेस क्या होने चाहिए? सबसे लिए बैंक का डेटाबेस अलग होना चाहिए, रेलवे का डेटाबेस। अब आप कह रहे हैं कि सर रेलवे बना हुआ है ना, उसी में बैंक का भी बना दीजिए, यही ना आप बोल रहे हैं,
अलग होना। Yes sir.
ठीक है। तो काइंडली ये सुटेबल
नहीं है,
नहीं है। ठीक, तो हर एक नए प्रोजेक्ट के लिए उस प्रोजेक्ट से रिलेटेड डेटाबेस
क्रिएट करना पड़ेगा sir.
करना चाहिए। ठीक है, और यही फिजिबल सॉल्यूशन भी है। एवरीबॉडी यस या no?
Yes sir.
Yes sir.
Yes, sir.
Yes sir.
Yes sir.
तो मान के चलते हैं कि हमको एक नया क्रिएट करना है। ठीक है, आप करें ना करें आपकी मर्जी है। तो आप यहाँ पे राइट क्लिक करेंगे, इस ब्लैंक एरिया में क्या क्लिक करेंगे,
राइट क्लिक,
और इसमें एक ऑप्शन आता है क्या,
Create schema.
इसको क्लिक कर देंगे और यहाँ जो भी नाम से आपको बनाना है वो करेंगे। तो रवि सोनी तो है ही, आ, क्या नाम से बना देते हैं, मान लीजिए कि CIMAGE के नाम से ही बना देते हैं। ठीक है, और क्या कर देंगे यहाँ पे,
अप्लाई.
और फिर क्या कर देंगे, कुछ नहीं करेंगे, अप्लाई और फिर फिनिश। ठीक है, इसको आप बंद कर दीजिए। आपके राइट लेफ्ट हैंड साइड में देखिए CIMAGE नाम का स्कीमा बन चुका है,
Yes sir.
Yes, sir.
लेकिन रवि डार्क में है, यानी ये बता रहा है कि करंट एक्टिव जो डेटाबेस है कौन है, रवि है।
वो रवि वाला है,
मान लीजिए हमको CIMAGE में काम करना होगा तो एक्टिव किसको करना होगा,
CIMAGE वाले को सर.
कोई दिक्कत नहीं है सर, राइट क्लिक करेंगे और सेट एज क्या कर देंगे,
Default schema.
Default schema.
तो सेट एज जैसे डिफॉल्ट करेंगे CIMAGE हाईलाइट हो गया, हो गया।
Yes sir.
ठीक, अब सर टेबल बनाना है हमको, अब टेबल बनाएंगे तो किसमें बनेगा, तो जिसमें हाईलाइट किए हैं उसमें बनेगा sir.
Yes sir, CIMAGE वाले में बनेगा सर,
क्वेरी करेंगे तो किससे होगा, तो CIMAGE के टेबल से क्वेरी होगा, जो कुछ होगा सब CIMAGE में होगा।
और रवि वाले सब नहीं होगा sir. Yes sir.
Point clear?
Yes sir.
Yes, sir.
अब टेबल बनाना है तो टेबल बनाने की यहाँ दो व्यवस्था है, एक तो just like a dialog box जैसे आप यूज करते हैं वो वाले व्यवस्था से भी आप जा सकते हैं। लाइक like, यहाँ क्रिएट टेबल करेंगे तो एक डायलॉग बॉक्स जैसा खुल जाएगा। ठीक है, ऐसे यहाँ टेबल का नाम दीजिए, समझ गए, यहाँ पे कॉलम नेम दीजिए, डाटा टाइप दीजिए, कॉलम नेम दीजिए, डाटा टाइप देते जाइए, समझ गए,
Yes sir. Yes sir.
और Apply कर दीजिए।
Yes sir.
एक तो ये तरीका है, लेकिन आप कहिए सर हम तो कमांड सीखे हैं ना, बाद में भी कर सकते हैं, ये पंद्रह बीस मिनट होगा, ठीक है। तो मान लीजिए कि आप कहिएगा नहीं सर हम कमांड के जरिए करना चाहते हैं, तो चलाइए। तो मान लीजिए कि सर हमको इसके अंदर टेबल क्रिएट करना है, तो सर क्रिएट टेबल हम कमांड जानते हैं, लिखेंगे create table login, table name login, user name, ठीक है, varchar bracket में twenty length, comma password varchar bracket में ट्वेंटी, ठीक।
Table name, varchar.
और सर इसको सेलेक्ट कर लेंगे,
बाय डिफॉल्ट तो एक ही क्वेरी है सर, तो नहीं भी सिलेक्ट करेंगे तो हो जाएगा ना।
हो जाएगा, ठीक है। यहाँ पे एक ऑप्शन है एग्जीक्यूट क्वेरी, ठीक है। जैसे एग्जीक्यूट क्वेरी किए, कहा कि बन गया, और यहाँ पे मैसेज आ रहा है zero row affected, clear,
Yes.
ठीक है। टेबल क्रिएटेड है, ठीक, सेलेक्टेड था इसीलिए गायब हो गया, ठीक। आ, टेबल को डिस्क्राइब करने के लिए आप क्या करते हैं, डिस्क्राइब
Table name.
D S C table name.
करते हैं,
Yes sir.
Yes sir.
ठीक है। आपका यूजर नेम पासवर्ड बता दिया, टाइप बता दिया, नल वैल्यू है कि नहीं है, तो है, नल वैल्यू अलाउड है। अगर आपको वहीं पे करना था तो लिख देते हैं not null, है ना,
Yes sir.
ठीक है, क्लियर, ओके। अब मान लेते हैं आपको इसमें आ, ये डालना है, एक रिकॉर्ड इंसर्ट करना है, तो insert
Insert into table name
table name
values
values,
और पैरेंथेसिस में वैल्यू सप्लाई करेंगे sir.
values में मान लीजिए CIMAGE और पासवर्ड भी CIMAGE, ठीक है, ओके। तो इसको एग्जीक्यूट करना होगा,
Yes sir.
Execute query क्या लिखा है,
Insertion successful sir.
ठीक है। अब हमको देखना है कि वो रिकॉर्ड गया कि नहीं, क्या कमांड चला,
Select star from login.
Select star from, ठीक है।
आ गया,
Yes sir.
Okay. अच्छा, मान लीजिए कि हमको एक और इंसर्ट करना है इसमें, इंसर्ट इनटू लॉगिन, ठीक है, लेकिन पहले इसमें पासवर्ड है फिर लॉगिन, हमको इसी पे
तो सर इसमें कॉलम नेम मेंशन करेंगे,
हम्म यानी कि अगर सीक्वेंस चेंज नहीं करना है तो तुम बिना कॉलम नेम दिए डायरेक्ट वैल्यूज लिख सकते हैं, लेकिन अगर सीक्वेंस चेंज करना है तो क्या करना होगा,
कॉलम नेम मेंशन करना मैंडेटरी हो जाएगा सर.
तो यहाँ पे क्या डाल देंगे,
Password comma user name
तो क्या लिखेंगे, वैल्यूज, और पासवर्ड में डाल देते हैं पहले, ठीक है, एक्स वाई जेड, और टेबल का नाम क्या दे देते हैं, टोनी, यूजर नेम टोनी, ठीक है,
and then yes sir.
हो गया।
यस
अब हम चेक करते हैं कि जो सीक्वेंस अल्टर करके दिए थे वो सही में बता रहा है कि नहीं बता रहा है। तो यहाँ पे तो ऑलरेडी सेलेक्ट लिखा ही हुआ है, इसी को सेलेक्ट करके रन करा देते हैं दोबारा। आ गया,
yes sir, आ गया सर।
ओके। तो ये एक काम हो गया, यहाँ पे टेबल क्रिएट करना, डाटा डालना, ये सब तो हो जाएगा आपसे।
Yes sir.
Okay okay. अब है ये सर्वर और ये है सर्वर का इंटरफेस, और हम यहां से अब जंप करेंगे, चले जाएंगे नेटबीन्स में। कहां चले जाएंगे?
नेटबीन्स में कनेक्ट करेंगे सर।
अरे तुरंत बोलने लगे, नेटबीन्स से चले गए, मतलब ये देश अलग वो देश अलग, ठीक है।
अलग।
अब ये अलग की बात है कि वो देश इस देश को समझ रहा होगा ना भी समझ रहा होगा, ठीक है, मतलब उसके लिए ड्राइवर रख भी रहा होगा ना भी रख रहा होगा, ठीक है, क्योंकि हमारे पास पुराना नेटबीन्स है, नए वाले नेटबीन्स मेरे पास नहीं है, ठीक है, तो इसलिए हम दोनों बात बोल दिए, लेकिन दोनों अलग अलग है।
नहीं भी है। Yes sir.
तो हमको तो पहले तो नेटबीन्स को ये बताना होगा कि भैया मैं तुम्हारे साथ माई एसक्यूएल डेटाबेस को यूज करने वाला हूं, ठीक है।
हम्म।
तो माई एसक्यूएल डेटाबेस को यूज करने वाला हूं मतलब क्या है, मैं कमांड तुम्हारे पास लिखूंगा तुम्हारे अनुसार, लेकिन फॉलो अप करेगा मेरा माई एसक्यूएल डेटाबेस और उसका इंटरफेस यानी वर्क बेंच।
मैं जो बोल रहा हूं समझ में आई बात?
Yes sir.
Yes
Sir.
लिखूंगा वहां, फॉलो अप कराना है यहां पे। तो वो कहता है कि इसके लिए तो मुझे ड्राइवर की जरूरत होगी। किसकी जरूरत होगी? ड्राइवर की। कौन कहता है?
Driver की, yes sir.
नेटबीन्स, कि मेरे को एक ड्राइवर आप दीजिए जिस ड्राइवर से मैं आपके My S Q L interface, My S Q L database and उसके इंटरफेस को मैं अपने इंटरफेस के साथ क्या कर सकूं, लिंक कर सकूं। ठीक है, ये नेटबीन्स के पास हो भी सकता है, नहीं भी हो सकता है, ज्यादातर केस में नहीं होता है। तो कहता है नो प्रॉब्लम एट ऑल। ठीक है, अगर हमको नेटबीन्स में काम करना है तो एक ड्राइवर हमको इंस्टॉल करना होगा जिसका नाम है MySQL connector Java eight point zero. Five point zero something वाला भी मिल जाएगा या फाइव पॉइंट वन वाला भी मिल जाएगा, फाइव के ऊपर कोई भी मिल जाएगा, आप ले लीजिए। मैंने एट किया है, आपको जो समझ में आ रहा है वो कर लीजिए, आप ये भी डालिएगा तो मिल जाएगा। क्लियर? यानी फाइव एंड एबव वाला में जो भी ड्राइवर्स है किसी को भी आप ले सकते हैं। Point clear?
Yes sir.
मैंने यहाँ पे एट वाला लिया है, लिखा हुआ है ना eight point zero point twenty eight.
Yes
Yes sir.
ठीक है, ये कहाँ मिलेगा तो आप सिंपल गूगल खोल के उसमें कीजिएगा ना डाउनलोड तो आ जाता है। यहाँ लिखिएगा माई एस क्यू एल और डैश जैसे दीजिएगा ना आ जाता है। देखिए ये सब आ रहा है ना, जार फाइल ट्वेंटी थ्री है, ट्वेंटी सिक्स है, जो भी आपको हो वो इंस्टॉल कर लेना है। क्लियर?
yes sir.
Yes sir.
मैंने कौन सा किया है, ट्वेंटी ट्वेंटी एट किया है, ट्वेंटी एट है, तो कोई भी आप ले लीजिए, उससे फर्क नहीं पड़ता।
Create किए हैं सर आप।
मान लीजिए यही ले लीजिए, इसमें चले जाइए, देखिए ट्वेंटी एट ही दे रहा है यहाँ पे। ठीक है, अब यहाँ पे एक टार में आ रहा है और एक जिप में आ रहा है, तो जिप वाला ही कर लीजिएगा, डाउनलोड कर लीजिए। डाउनलोड करने के बाद जहां डाउनलोड होगा वहां एक्सट्रैक्ट कर लीजिएगा। क्या कर लीजिएगा?
Extract sir.
Extract हो जाएगा। समझ रहे हैं इतने points?
Yes sir.
yes sir.
ठीक, Extract जैसे कीजिएगा तो एक फोल्डर बन जाएगा, फोल्डर में क्लिक कीजिएगा, ये वाला फाइल आ जाएगा।
Yes sir. Yes.
इसको या तो वहां छोड़ दीजिए या ला के डेस्कटॉप पे पेस्ट कर दीजिए। क्या कर दीजिए? पेस्ट कर दीजिए। मुझे दिखाना है, बताना है, इसलिए मैंने कर दिया, आप चाहे तो छोड़ भी सकते हैं। क्लियर?
Yes sir.
Driver का काम खत्म। अब है ड्राइवर को नेटबीन्स में ले जाना, तो नेटबीन्स खोलें, ड्राइवर के लिए आपको जाना होगा लाइब्रेरीज में। किसमें जाना होगा?
लाइब्रेरीज में। Yes sir.
और इसमें राइट क्लिक कीजिएगा तो इसमें ऐड जार फाइल आता है, इसको क्लिक कीजिएगा, मैंने ऑलरेडी किया हुआ है, तो वो आपका डेस्कटॉप लोकेशन सेलेक्ट कीजिएगा तो ये आ जाएगा। सेलेक्ट करके क्या कर देना है,
ओपन। ओरेकल में भी ऐसा ही किया,
क्लिक कीजिएगा, ये जाके यहाँ पे क्या हो जाएगा,
ऐड हो जाएगा।
ऐड हो जाएगा। अब ऐड हो गया मतलब your red your NetBeans is ready to use the MySQL database and the tables. Clear?
Yes sir.
ठीक है, अब यहाँ पे हमको कोई दिमाग नहीं लगाना है, ठीक है, यहाँ पे अब हमको कोई दिमाग नहीं लगाना। अब यहाँ पे दिमाग ये लगाना है कि कैसे काम करें। तो आप कोई भी नया प्रोजेक्ट खोलिए, ठीक है, प्रोजेक्ट में जो डिफॉल्ट आ रहा है रखिए, नहीं आ रहा है तो न्यू फॉर्म कर लीजिए। और एक मैंने न्यू फॉर्म करके क्या बना लिया है, लॉगिन पेज बना लिया।
डिजाइन एक तैयार कर लिया।
एक क्या बना लिया है, लॉगिन पेज। इसकी कोडिंग आज मैं नहीं डिटेल कर पाऊंगा, नेक्स्ट क्लास में इसको बताऊंगा, ठीक है। तो मैंने एक लॉगिन पेज यहाँ पे तैयार कर लिया, ठीक है। और पर्पस ये है कि जो यूजर नेम पासवर्ड दें वो वहां पे डेटाबेस में जाए, वेरीफाई करे और हमको ये बताए कि सही है कि गलत है।
गलत।
अगर सही है तो लॉगिन सक्सेसफुल, गलत है तो लॉगिन फेल, ऐसा मैसेज आए। हम इसको बाद में एक दूसरा फॉर्म ले लेंगे, होम पे फॉर्म पेज बना लेंगे या होम फॉर्म बना लेंगे, हम उसको उससे भी कनेक्टिविटी करा देंगे कि अगर लॉगिन ओके है तो एक दूसरा पेज खुल जाए। Clear?
Yes sir.
Yes sir.
ठीक है, तो ये मैंने किया है, ठीक है, ये मैंने किया है। अब है कि ये कैसे आ रहा है, तो यहाँ पे आप देख रहे होंगे कि जैसे ही ये डिजाइन में हम गए, यहाँ पे आप देख रहे हैं सारा कंपोनेंट्स आ गया, आ गया यहाँ पे।
Yes sir.
यहाँ लेबल्स है, ठीक है, बटन्स है, टेक्स्ट फील्ड है, पासवर्ड फील्ड है। मैंने यहाँ पे लेबल का इस्तेमाल किया है, ये दो लेबल है, ये दो आ, आपका टेक्स्ट बॉक्स है, ठीक है, ये एक टेक्स्ट बॉक्स है, ये आपका पासवर्ड है। क्लियर?
Yes sir.
ये टेक्स्ट बॉक्स है और ये आपका क्या है, पासवर्ड है। ये लॉगिन का बटन है, ये रीसेट का बटन है। क्लियर? जिसमें भी चेंज करना है, जैसे मान लीजिए लेबल है, लेबल में कुछ और आ रहा है, हमको नाम बदलना है, तो यहाँ पे राइट क्लिक कीजिए, क्या आ जाएगा, एडिट Text.
Edit text.
नहीं तो आप यहाँ पे प्रॉपर्टी विंडो में भी जाके यहाँ से चेंज कर सकते हैं, ठीक है।
कर सकते हैं।
यहाँ एडिट टेक्स्ट कीजिए डायरेक्ट, और यहाँ पे देखिए ब्लिंक करने लगा, जो भी मिटा के लिखना है लिख दीजिए, ठीक है। क्लियर?
Yes sir.
हर एक कंपोनेंट का एक अपना डिफॉल्ट वेरिएबल नेम भी होता है जो उसका कॉलिंग नेम होता है। तो बाय डिफॉल्ट सब अपना अपना कुछ बता बनाता है। अगर आपको मान लीजिए कि ये आपका पासवर्ड के लिए है, तो आप इसका वेरिएबल नेम अगर सेट करना चाहते हैं तो यहाँ पे देखिए क्या आ रहा है,
Change variable name.
तो मैंने यहाँ पे यूजर नेम रखा है। क्या रखा है? User name.
User name,
पहले से कुछ और आएगा टेक्स्ट करके, जे टेक्स्ट करके आएगा, जे टेक्स्ट वन, और इसका मैंने क्या रख दिया है, पीडब्ल्यूडी यानी कि
P W
password.
password.
Password, ठीक है। उसके बाद बटन पे हमको एक्शन अप्लाई करना है, डबल क्लिक कर देंगे तब भी हो जाएगा, राइट क्लिक करके भी कर सकते हैं। जैसे हम डबल क्लिक किए हैं, क्या हो रहा है? ये देखिए, ठीक है।
Yes sir.
तो इसमें हमको कुछ नहीं करना है। यूजर नेम का टेक्स्ट को क्या कर दिया, ब्लैंक, और पासवर्ड के भी टेक्स्ट को क्या कर दिए, तो क्या लिखे, user name dot set text blank, P W D dot set text क्या ब्लैंक, यानी जब भी रीसेट करे क्या हो जाए, दोनों
Blank.
ब्लैंक हो जाए।
ब्लैंक हो जाए, ठीक है। अब नीचे में होगा लॉगिन, है ना,
Yes sir.
Okay. अब यहाँ पे आपको ये मैंडेटरी है, जब आप ये लिखिएगा तो हो सकता है बल्ब बनता जाए, क्योंकि हर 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 एक पर्टिकुलर क्लास के लिए रिलेटेड पैकेज होगा जिसको आपको ऊपर में क्या करना होगा, ऐड करना होगा, इंपोर्ट करना होगा, ठीक है।
इंपोर्ट.
तो कहता है कि बल्ब जैसे जलेगा, ठीक है ना, आ, वो खुद भी आपको सजेशन देगा। जैसे फॉर एग्जाम्पल मान लीजिए कि हम यहां से कनेक्शन को कमेंट बना देते हैं, तो यहाँ कनेक्शन वाले में कि देखिए क्या आने लगा,
बल्ब आ गया सर.
इस पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे लिख रहा है कि कई कनेक्शन में आ रहा है बल्ब, आप इसको इंपोर्ट कीजिए, नहीं किए हैं, तो हम इसको क्लिक करेंगे तो अपने आप वो जाके ऊपर में लग जाएगा।
Yes sir.
देखिए लग गया ना, हम तो ये कमेंट बनाए थे, लग गया ना।
Yes sir.
Yes sir.
Sir.
तो जब आप लिखिएगा और बल्ब पे क्लिक कीजिएगा और आएगा इंपोर्ट, तो आप वहीं पे क्लिक कर दीजिएगा, वो इंपोर्ट होता चला जाएगा, बल्ब हटता चला जाएगा। Clear?
Yes sir.
Yes sir.
Okay. तो ये क्लास डॉट फॉर नेम आप जावा बहुत जगह आप ये सीखे होंगे, ये कॉमन है, ठीक है।
ये बता रहा है कि भाई हम आ, आ, किसके तहत जे डी बी सी ड्राइवर के अंतर्गत हम किस आ, आ, किसके साथ inter interface My S Q L के साथ हम इंटरेक्ट करना चाहते हैं, ठीक है।
My S Q L.
तो यहाँ पे my S Q L लिख के ये लिख दिए, ओके। कहीं पे ओरेकल रहता है तो यहाँ ओरेकल लिखा जाता है, लिखा जाता है ना,
ये है सर, ओरेकल भी
Yes
O D B C लिखा जाता है, O D B C,
connect करवाए। Yes sir.
ठीक है। उसके बाद कनेक्शन बनाने के लिए कि भाई कनेक्शन क्या है, किस डेटाबेसेस को वो सपोर्ट करता है, उसके लिए कौन तैयार किया जाता है कनेक्शन क्लास का कौन ऑब्जेक्ट, जिसमें driver manager dot get connection किया जाता है। और इसमें जे डी बी सी my S Q L जैसे लिखा हुआ है वैसे ही लिखते हैं। लोकल होस्ट में जो पोर्ट बताए थे वो लिखना होता है। उसके बाद डेटाबेस, किस डेटाबेस पे काम करना है, मैं यहाँ पे किस डेटाबेस में काम कर रहा हूँ,
My S Q L.
But
Ravi
अच्छा Ravi, yes sir.
My S Q L तो इंटायर अपने आप में एक सुपर डेटाबेस हो गया, ठीक है। मैं इसके अंतर्गत रवि डेटाबेस पे काम कर रहा हूं। अगर आपको CIMAGE पे काम करना है तो यहाँ क्या लिखते हैं,
CIMAGE.
image
CIMAGE. उसके बाद question mark use S S L false जो है ये आपको रखना होता है, ये प्रीडिफाइंड टर्म है। उसके बाद आपको रूट का लॉगिन, ठीक है, और उसका पासवर्ड देना होता है। क्या देना होता है? Root और पासवर्ड ये देना होता है आपको, तभी वो इंटर कर पाएगा, नहीं दीजिएगा तो इंटर
पासवर्ड
नहीं कर पाएगा।
नहीं कर पाया।
नहीं कर पाएगा, ठीक है। उसके बाद कमांड एसक्यूएल क्वेरी चलाने के लिए, ठीक है, आ, हमने यहाँ पे क्या किया है कि दो ठो स्ट्रिंग वेरिएबल लिया है। यूजर नेम में जो भी आप टाइप कर रहे हैं उसको गेट टेक्स्ट कर लिए, और पीडब्ल्यूडी टेक्स्ट बॉक्स में जो भी आपने पासवर्ड टाइप किया उसको भी हमने गेट गेट टेक्स्ट करके किस में रख लिया है,
पास डब्ल्यू
password
Password.
पास डब्ल्यूडी, और इसको रख लिया है यूएसआर नेम में। उसके बाद हम एक एक स्टेटमेंट चलाएंगे, ठीक है, चलाना चाहते हैं एसक्यूएल का, तो उसके लिए आपको स्टेटमेंट क्लास का यूज करना होगा, एसटीएम ऑब्जेक्ट बनाना होगा, is equal to con dot create statement, ठीक है। उसके बाद एक आप स्ट्रिंग एसक्यूएल लीजिए और इसमें एसक्यूएल का जो भी आप सेलेक्ट क्वेरी जो चलाना चाहते हैं वो आप लिखिए कि select star from login. हम लॉगिन से पूरे रिकॉर्ड को निकालना चाहते हैं, लेकिन हम उस रिकॉर्ड को निकालना चाहते हैं जिसका यूजर नेम हमारे यूएसआर नेम और पासवर्ड हमारे पास डब्ल्यू डी से मिल जाए।
पास डब्ल्यू डी से मैच करता है।
इसका लिखने का तरीका यही होता है, ये आपको ध्यान में देना होगा। लिखने का तरीका कैसे होता है कि जो भी आप फील्ड दे रहे हैं, जो वेरिएबल यहाँ पे दे रहे हैं, उसको आपको किस में रखना होगा, डबल कोट और सिंगल कोट।
डबल कोट के अंदर
देख रहे हैं ना,
sir.
Yes sir.
यहां भी देखिए डबल कोट और सिंगल कोट।
ठीक है, यही तरीका है इसका। ये लिख देंगे। उसके बाद रिजल्ट सेट एक बनाइए, R S S T M T execute query कर दीजिए, उसमें किसको डाल दीजिए, एस क्यू एल, ये क्वेरी चल जाएगा, चला देगा, और उसका जो रिजल्ट सेट है वो किसमें स्टोर हो जाएगा, आर एस में।
आर एस में,
अब अगर मिला होगा रिकॉर्ड तो वो किसमें स्टोर होगा, आर एस में।
आर एस में आया होगा sir result set.
अब हम आर एस डॉट नेक्स्ट कर रहे हैं, ठीक है। अब आर एस कह रहा है कि अगर मिला होगा तो हम नेक्स्ट को फाइंड करेंगे, नहीं मिला होगा तो नेक्स्ट काम ही नहीं करेगा, करेगा
No sir.
No sir.
नहीं करेगा। तो अगर काम कर रहा है मतलब वन, और वन मतलब ट्रू, और ट्रू मतलब कि भाई है, मैच कर गया।
Yes sir.
अरे ये,
Yes sir.
अरे भाई user Name password match करेगा तब ना क्वेरी बनेगा,
Yes sir. Yes sir.
Yes sir.
तब ना रिजल्ट Set में आएगा।
Sir.
जब क्वेरी होगा ही नहीं तो रिजल्ट सेट में स्टोर कहाँ हुआ, वो तो ये नल होगा।
Yes sir.
तो आर एस डॉट नेक्स्ट अगर ट्रू हो रहा है, इसका मतलब कि क्वेरी चला, मैचेज हुए, और मैचेज हुए तो हम कह रहे हैं कि जो फॉर्म है उस फॉर्म को हटा दो और एक डायलॉग बॉक्स ले आओ और कह दो उसमें क्या, लॉगिन।
Successful.
ठीक है, डिस्पोज का मतलब होता है जो करंट लॉगिन का फॉर्म खुला है उसको हटाइए स्क्रीन से, ठीक है, और एक शो मैसेज डायलॉग बॉक्स ले आइए जो जे जे ऑप्शन पैन के साथ इस्तेमाल किया जाता है। J option pane dot show message dialog लिखते हैं।
Yes.
इस मतलब पर्टिकुलर उस प्रोजेक्ट के लिए, उस प्रोजेक्ट को, हाँ, और दूसरा मैसेज है तो उसमें मैंने लिख दिया लॉगिन सक्सेसफुल।
Context
ठीक है, हम ये चाहे तो message system dot out print L N के माध्यम से भी दिखा सकते हैं, तो इसलिए मैंने वो भी लाइन लिख के बच्चों को समझाया था।
सकते हैं।
ठीक है, और अगर ऐसा नहीं हुआ तो भैया एल्स में जाओ, ठीक है, उसमें लिख दो लॉगिन फेल। ठीक है, अब इसको Check करके हम दिखाते हैं, लेकिन इसके लिए हमको सेलेक्ट वहां CIMAGE किए हैं, हमको किसको सेलेक्ट करना होगा फिर से, रवि को कर लिया है,
Yes. Yes.
ठीक है, और अब हम इसको रन कराते हैं। ठीक, और ये ब्लैंक हमने लोड में नहीं किया है, खैर कोई बात नहीं है। इसमें डालते हैं रवि और इसमें डालते हैं पासवर्ड में सोनी और लॉगिन करते हैं। क्या लिखा,
Login successful.
Login successful. ठीक है, क्योंकि हमने रवि और सोनी नाम से दिया था। दोबारा रन कराते हैं इसको और इसमें डालते हैं सॉरी रवि, और इसमें कुछ और डाल देते हैं टोनी।
क्या लिखा है?
Login
Login fail.
Login fail, ठीक है। फिर रीसेट कर देते हैं और इसमें लिख देते हैं रवि और फिर इसमें लिख देते हैं Soni। Clear?
Yes sir.
Yes sir.
Yes sir.
ठीक है। तो ये आपका एक कनेक्टिविटी था और साथ साथ एक लॉगिन का पेज था, ठीक है। हम यहाँ पे लॉगिन करा देंगे, सक्सेसफुल हो गया तो हम चाहे तो एक दूसरा फॉर्म खोल लेंगे, ठीक है, या उसी में ऑप्शन बना देंगे न्यू यूजर का, उस पर क्लिक करें तो एक और फॉर्म खुल जाए जिसमें न्यू यूजर करके हम यूजर नेम और पासवर्ड को क्रिएट कर सकें, करा सकते हैं ना,
Yes sir.
Yes sir.
Yes sir.
वैसे भी करा सकते हैं हम लोग, ठीक है। तो उस पर हम लोग डिस्कस करेंगे, ठीक है। फिलहाल तो ये एक चीज हमको सिखाना था, कनेक्टिविटी जो मेन था इसमें। ये क्लियर हो गया।
Sir connection था सर।
Yes.
तो वुड you like to, पहले तो आप डिजाइन फेज का एक स्नैप ले लीजिए और डिजाइन फेज का लेआउट अगर देखना चाहते हैं तो यहाँ से लेआउट भी देख सकते हैं, प्रीव्यू, ठीक है। तो एक प्रीव्यू का आप ले लीजिए ताकि ऐसा ही डिजाइन आपको कर, करें। ये फर्स्ट टीटी इसमें कुछ नहीं है, ये सब हटा देते हैं इसमें से, इसका नहीं है, सिर्फ एक ही पेज है। हमने एक ही फॉर्म बनाया है और ये फॉर्म हमने बनाया है इस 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 ऑप्शन को सेलेक्ट करके।
लॉगिन पे राइट क्लिक करके जे फ्रेम फॉर्म को सिलेक्ट कर लेंगे।
हाँ हाँ हाँ, न्यू में जे फ्रेम फॉर्म से, बिल्कुल ठीक है। वैसे जो डिफॉल्ट देता है उसको रखते हुए भी ये काम किया जा सकता है, मैं वो भी समझा दूंगा, ठीक है। तो ये एक ऑप्शन हो गया। सोर्स में जाइए और यहाँ पे डबल क्लिक करते हैं, रीसेट वाला कोड लिख लीजिए पहले, यहाँ पे ऊपर में ये वाला लाइन है दो, और ये हो गया आपका लॉगिन वाला बटन का, हो गया।
Yes sir.
Snap ले लीजिए इसका। आपको दो चीज यहाँ केयर करना है, एक पोर्ट और यहाँ किस डाटाबेस को आप यूज कर रहे हैं।
सर यहाँ जो स्टेटमेंट है वो कॉन डॉट क्रिएट स्टेटमेंट क्यों की है? कॉन तो उसका कनेक्शन उसी में है।
अरे यहाँ डायरेक्ट भी लिख सकते हो।
नहीं सर वो नहीं पूछ रहे, वो तो समझ रहे हैं, उसका वहाँ ऑब्जेक्ट क्रिएट किए हैं आप। कॉन डॉट क्रिएट स्टेटमेंट है ना यहाँ पे, स्टेटमेंट का जो ऑब्जेक्ट क्रिएट किए हैं और कॉन डॉट क्रिएट स्टेटमेंट किए हैं, उसका क्या मतलब है?
हाँ हाँ हाँ, स्टेट जब तक एस टी एम टी जब तक तुम एस टी एम टी बनाओगे नहीं, ठीक है, स्टेटमेंट क्रिएट कैसे होगा?
Yes sir.
Okay sir.
ठीक है, यहाँ देखो ना, स्टेटमेंट किसको चलाना है, जैसे एग्जीक्यूट क्वेरी होता है, एक होता है अपडेट क्वेरी होता है, होता है ना।
Yes sir, yes sir.
तो हमको चलाना है एग्जीक्यूट क्वेरी, तो उसके लिए आपको एसटीएम एसटीएम बनाना होगा ना पहले से।
ओ अच्छा, हाँ, समझ गए। Yes sir.
यानी ये पूरे स्टेटमेंट को इंडिकेट कर रहा है, लेकिन हम यहाँ स्पेसिफिक कर दिए कि नहीं, हमको चलाना है execute query. Clear?
Yes sir. और सर यहाँ जो कौन कौन का जो ऑब्जेक्ट कनेक्शन का ही यहाँ पर हम लोग एक स्टेटमेंट वाले मेथड को भी कॉल कर रहे हैं ना, क्रिएट स्टेटमेंट।
हाँ हाँ
ओके सर.
ठीक है।
सर वी एस कोड में कैसे कनेक्ट करते हैं?
अब वो वी एस कोड अपना देखिए, वो उसमें अभी हम जावा का बोले थे कि जावा से सब आपको बताएंगे, नेटबीन्स से, वो हम बता रहे हैं।
यस।
ठीक है, बाकी अलग अलग जगह से अलग अलग चीजों का ज्ञान लेते रहिए। ठीक, और अगर आप माई एसक्यूएल सीख लिए इस तरह से तो आप किसी का भी कर लीजिएगा, आप एसक्यूएल सर्वर का भी कर लीजिएगा, आप ओरेकल का भी कर लीजिएगा। ओरेकल का भी ड्राइवर आता है उसी तरीके से,
ओरेकल का किए हैं सर.
ये है सर ओरेकल।
ओरेकल से भी हो जाएगा। ठीक है, माई एसक्यूएल थोड़ा सा लाइट वर्जन है, जिससे एक्सेसिबिलिटी थोड़ा सा, मतलब ओरेकल जितना और एसक्यूएल सर्वर जितना तो पावरफुल हम नहीं कहेंगे, ठीक है, लेकिन आपके एक बेसिक्स काम को तो निकाल ही देता है। लेकिन ओरेकल और एसक्यूएल सर्वर के तुलना में थोड़ा सा लाइट है, है ना।
Yes sir.
तो लाइट होने की वजह से जो एक्सेसिबिलिटी होती है वो उसके तुलना में इसमें क्या होता है, थोड़ा फास्टर होता है।
Yes sir.
ठीक है, तो मिड रेंज तक में जितने भी प्रोजेक्ट है आराम से आप माई एसक्यूएल पे निकाल सकते हैं। आपको हाई एंड पे ही एसक्यूएल सर्वर और ओरेकल की जरूरत पड़ेगी। जब आपको अमेजन बनाना है, फ्लिपकार्ट बनाना है, स्टेट बैंक ऑफ इंडिया बनाना है, तब ओरेकल और एसक्यूएल सर्वर की जरूरत पड़ सकती है। Okay, Otherwise किसी कपड़े के दुकान का हमको पूरे बिहार के लिए बनाना है या पूरे इंडिया के लिए बनाना है तो वो हम माई एसक्यूएल पे भी निकाल सकते हैं।
Yes sir.
Clear?
Yes sir.
Yes sir.
Okay, हमको विशाल मेगा मार्ट का बनाना है तो वो भी हम माई एसक्यूएल पे निकाल सकते हैं। ओके, चलिए, तो आज की सेवा यहीं तक रखते हैं, नेक्स्ट सेवा में फिर से हाजिर हो जाएगी। आ,